अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। India Hyderabad airport custom duty वालों का 2024 का न्यू अपडेट आ चुका है। आप गल्फ से कितना सोना, कितने टीवी और कितने फ़ोन, कितने लैपटॉप, कितने आईपैड लेकर जा सकते हैं और यहाँ तक कि कितने सिगरेट्स लेकर के जा सकते हैं, HYDRABAD airport के CUSTOM DUTY वालों ने न्यू अपडेट शेयर कर दिया है। तेलंगाना स्टेट, ठीक है, तेलंगाना स्टेट हैदराबाद का एयरपोर्ट का नया अपडेट आ चुका है भाई। मैं आप लोगों को बताऊंगा और ये वीडियो जो है एंड तक देखो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करो ताकि लोग जो है इस मसले में ना फंस सके। यहाँ से गल्फ में जो काम करते हैं खास करके ज़्यादातर लोग टीवी ले जाने की सोचते हैं, ठीक है। तेलुगु लो बोले तो तेलुगु लो टीवी తీసుకొని పోతారు, ऐसे लोग जो है टीवी, ठीक है ना भैया, कौन सी भी टीवी ले जाओ, बहुत मसला है। वीडियो एंड तक देखो, मैं आपको पूरा बताऊंगा। पहले मैं आपको सोने के बारे में बता देता हूँ, ठीक है ना दोस्तों। तो यहाँ पर बता दिया गया है 24 कैरेट, आपको सोना तो पता होगा, सोना 24 कैरेट यानी कि बिस्किट होता है, उससे कोई ज्वेलरी बना हुआ नहीं होता है। 24 कैरेट का सोना बिस्कुट ले जाएंगे तो उस पर तो टैक्स 100% देना ही देना है, टैक्स लगेगा ही लगेगा, चाहे आप कितना ले जाओ, ठीक है। उसके अलावा आप जो है ज्वेलरी ले जा सकते हैं। ज्वेलरी जो भी लेडीज जो पहनते हैं वो चैन वगैरह, बाली, जो भी ज्वेलरी होता है वो ले जा सकते हैं। आप एक साल से अगर ज़्यादा रहते हैं गल्फ कंट्रीज में, इंडिया से बाहर जहां भी आप रहते हैं, आप जो है इंडिया जाते टाइम पे आदमी जो है मैन, जेंटलमैन जो है पचास हजार रुपयों का सोना ले जा सकते हैं। ये शुरू से यही अपडेट है भैया, पचास हजार रुपयों का। आप लोगों को यकीन नहीं आएगा, मैं वीडियो के कहीं ना कहीं एक जगह पे आपको फोटो बता दूंगा जो कि CUSTOM DUTY वालों ने शेयर किया है, ठीक है। स्टिकर भैया पिलर पे ही चिपका दिया भाई लोगों ने, CUSTOM DUTY वालों ने HYDRABAD airport में, ठीक है। तो पचास हजार रुपीस का जेंटलमैन ले जा सकते हैं और लेडीज जो है एक लाख का सोना ले जा सकते हैं। इसके ऊपर आप कितने पीस ले जा सकते हैं वो भी बताया गया है, ठीक है ना। वीडियो पूरा देखो। तो भैया पचास हजार का जेंटलमैन ले जा सकते हैं, वुमेन्स जो है एक लाख रुपयों का सोना इंडिया को ले जा सकते हैं, ठीक है। अगर कोई बंदा छह महीने से यानी इंडिया छोड़ के कहीं कंट्री में छह महीने रहा, उसके बाद अगर वो इंडिया जा रहा है, जाते टाइम अगर वो हजार ग्राम हजार ग्राम से ज्यादा सोना ले जाते हैं, यानी कि आप पचास हजार से साठ हजार से ज्यादा सोना ले जाओगे तो भी आपको यहाँ पर CUSTOM DUTY देना पड़ेगा, ठीक है। CUSTOM DUTY कितना है? सोलह पॉइंट फाइव परसेंट आपको CUSTOM DUTY देना पड़ेगा। सोलह पॉइंट फाइव परसेंट CUSTOM DUTY लेंगे वो आपसे, ठीक है ना। हज़ार ग्राम से ज़्यादा लेंगे तो हज़ार ग्राम से ज़्यादा ले जाओगे तो इतना है, लेकिन हज़ार ग्राम से कम रहेगा। और पचास हज़ार जेंटलमैन के लिए एक लाख का लेडीज़ के लिए जो है ना, उससे अगर ज़्यादा ले जाते तो हो सकता है थर्टीन परसेंट, ट्वेल्व परसेंट या टेन परसेंट आपको मुमकिन टैक्स लगेगा या नहीं लगेगा, उसके बारे में कंफर्मेशन नहीं दिया है, ठीक है। आप खुद पढ़ सकते हैं, मैं वीडियो के कहीं ना कहीं एक जगह पे मैं स्टिकर लगा दूंगा, आप लोग देख लो। और भैया जो पीसेस होते हैं ना, जैसे एक ये गले का चाइन हो गया, फिर फिर जो है कान के बाली हो गए, ठीक है, इस तरह से एक ये दो सेट हो जाता है। दो सेट से अगर ज्यादा ले जाएंगे, ठीक है, दो सेट से ज्यादा लेकर के जाएंगे तो 44% CUSTOM DUTY देना पड़ेगा, 44% देना पड़ेगा, ठीक है। और अभी चलते हैं भैया टीवी। बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश होती है कि हम दुबई से टीवी ले जाए, हम दुबई से Saudi arab से टीवी ले जाए, हम 32 इंच की ले जाए, हम 24 इंच की ले जाए, हम पुरानी ले जाए, हम यूजेड ले जाए, या हम नया लेकर टीवी जाए, टेलीविजन, ठीक है ना। भैया इंडिया में खरीदो, आसान रहेगा, इंडिया में ही खरीद लो, चार पैसा ज्यादा जाएगा आपका, खराब होगा तो रिपेयर भी कर सकते, लेकिन आप यहाँ से जितना पैसा लगा लगा कर ले जाते हैं ना, गल्फ कंट्री से जितना पैसा आप लगा करके इंडिया को लेकर जा रहे हो ना, ये सिर्फ HYDRABAD Airport का बता रहा हूं मैं, बाकी के एयरपोर्टों का नहीं पता भाई, ठीक है। तो यहाँ पर टीवी के बारे में बताया गया है, चाहे वो न्यू हो, चाहे ओल्ड हो या यूज्ड हो, ये टीवी ले जाने पर आपको 38.5% CUSTOM DUTY पे करना पड़ेगा, 38.5% CUSTOM DUTY पे करना पड़ेगा, वरना आपका टीवी आपको नहीं मिलेगा। इससे अच्छा है जब जाने से जाने से पहले अपना पैसा जो है इंडिया को ट्रांसफर कर लो। जाते जाते हैदराबाद सिटी में जाओ, बहुत सारे शॉप से आपको आ, कौन सा यार कौन सा एरिया है वो आ, मेरे को याद नहीं आ रहा है, ठीक है, वहां जा कोटी, कोटी में बहुत सस्ते मिलते हैं आपको, जाओ हैदराबाद से खरीद के ले जाओ जहां भी आप जा रहे हो, ठीक है, हैदराबाद से। ओके भैया, टीवी मत ले जाना भूल कर भी, thirty eight percent, thirty eight point five percent tax आपको लगने वाला है। और सिगरेट पीने वाले हजरात की बात आ जाती है यहाँ पर, सिगरेट के ऊपर भी टैक्स लगा दिया गया है। वैसे कुछ सिगरेट है जो कि आप फ्री, आपको फ्री छोड़ते हैं, उस पर कोई आपको चार्जेस देना नहीं पड़ेगा, फ्री ले जा सकते हैं आप। लेकिन 100 स्टिक्स बताया यहाँ पे, स्टिक्स का मतलब होता है वही ना, एक पीस को एक स्टिक बोलते हैं। तो ऐसे आप 100 स्टिक्स अगर हंड्रेड, हंड्रेड स्टिक्स ले जा सकते हैं फ्री, उससे ज्यादा अगर ले जाएंगे तो आपको वन टेन, एक सौ दस पर, एक सौ दस, एक सौ दस परसेंट आपको CUSTOM DUTY देना पड़ेगा। यानी कि आपका सिगरेट पूरा ले लिया जाएगा, जितना पैकेट का पे करके जा रहे हो उतना ही आपको फिर वहां पे करना पड़ेगा एयरपोर्ट में। तो इससे अच्छा है अगर आप सऊदी से दुबई से ले जा रहे हो तो आ, सोच समझ के लेकर जाना। 100 स्टिक का मतलब एक स्टिक यानी एक सिगरेट, ठीक है। तो एक पैकेट में कितना आता है वो हिसाब से आप सिगरेट्स लेकर के जाओ। ओके, अभी चलते हैं लैपटॉप।
आ, फ़ोन का भी है, इसके फ़ोन का भी बताया गया है, लैपटॉप का भी, आईपैड का भी बताया गया है और दूसरे जो भी सामान आप ले जाते हो उसके बारे में बताया गया है। तो एक लैपटॉप आपके लिए फ्री होता है, चाहे वो एप्पल का हो, चाहे वो लिनोवो का, सैमसंग का, जो भी है आपके पास, एक लैपटॉप आपके लिए फ्री होता है, फ्री ले जा सकते हैं आप लैपटॉप, ठीक है। और कोई भी दूसरा सामान जैसे आप जो भी खरीद रहे हो घर के लिए, अपने फैमिली वालों के लिए जो भी सामान खरीद रहे हो, पचास हज़ार के अंदर अंदर का होना चाहिए, पचास हज़ार रुपयों से ऊपर नहीं जाना चाहिए। और जो भी सामान आप खरीद रहे हो उसका सबका बिल अपने साथ में रखो, ठीक है। सबका बिल आपके साथ में होना चाहिए, चाहे आप Gold खरीदो, चाहे आप दूसरा कोई भी आइटम खरीदो, उसका बिल साथ में रखो ताकि वहां पर कंफर्म कर सके। भैया कस्टम वाले छोड़ेंगे नहीं, वल्लाही नहीं छोड़ेंगे। मैं मुमकिन पहले बता चुका हूँ, मेरे बैग में पता नहीं कोई एक वायर पड़ा हुआ था, इतना सा छोटा सा जो वायर होता है ना, वो कब रखा था क्या है मेरे को नहीं पता। उसके लिए बंदे ने मेरा पूरा बैग खोल लिया था HYDRABAD Airport में, ठीक है। तो पचास हज़ार रुपयों से ज़्यादा का सामान ले जाएंगे तो वहाँ पर फिर चेक करेंगे, तो अगर ज़्यादा निकलेगा तो आपको वहाँ पर भी CUSTOM DUTY लगेगा। अभी चलते हैं भैया फ़ोन्स पे, फ़ोन और आईपैड ईटीसी जो भी इलेक्ट्रॉनिक सामान आप ले जा रहे हो, यानी आईफोन, यही जो फ़ोन के फ़ोन के लाइन में जो आते हैं, फ़ोन, आईपैड, पैड, लैपटॉप, ठीक है, इस तरह की चीज़ें भी अगर आप पचास हज़ार से ऊपर की ले जाएंगे तो भी आपको thirty eight point fifty percent custom duty पे करना पड़ेगा, ठीक है। Thirty eight point fifty percent, thirty eight point five percent, sorry, thirty eight point five percent custom duty आपको HYDRABAD, Telangana state HYDRABAD airport में पे करना पड़ेगा, ठीक है ना। India, India का एक स्टेट है तेलंगाना, तेलंगाना का AIRPORT, ठीक है, वहां पर आपको ये CUSTOM DUTY का अपडेट्स बताया गया है। और जितने भी लोग गल्फ कंट्री से हो या कोई भी बाहर कंट्री से आप HYDRABAD को जा रहे हैं, HYDRABAD Airport में अगर उतरना चाह रहे हैं तो ये रूल्स बताया गया है। और जहाँ तक Gold की, ज़्यादातर लोग जो है ना Gold ले जाने का बहुत सोचते हैं, क्योंकि Gold सस्ता मिल, सस्ता तो नहीं है, लेकिन एक खुशी होता है कि हम गल्फ कंट्री से जो है अपने फैमिली वालों के लिए Gold लेकर जाएं। तो Gold ले जाओ, ठीक है ना। अब यहाँ पर मेरे को मालूम है कमेंट्स में बोलेंगे लोग हम बिस्किट ले गए थे कुछ भी नहीं हुआ, हम वो ले गए थे कुछ, मेरे को मालूम है क्या होता है AIRPORT में, मैं अच्छे से गौर किया हूँ AIRPORT में क्या क्या होता है। बस लोग ऐसे ही फालतू में बोलते रहते हैं, लेकिन जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं भैया ध्यान रखो, ठीक है ना। मेरे एक दोस्त ने जो है मेरे को अपडेट शेयर किया है और बोला है कि ये वीडियो बना करके शेयर कर दो ताकि लोग परेशान ना हो। देखो भाई, मैं एक लास्ट में एंड में एक बात बोलना चाहता हूँ, जो भी सामान जो भी चीज़ें आप गल्फ में या चाहे दुबई में, कुवैत में हो या Saudi arab में, कतर में, बहरीन में, जहाँ भी आप सामान ख़रीद रहे हो ना, वो पूरा सामान आपको India में ही मिलेगा, ठीक है। बस थोड़ा बहुत सामान ले जाओ जो कि जिससे आपके फैमिली वाले बच्चे खुश हो जाए, ठीक है। उसके अलावा ज़्यादा कुछ मत ले जाओ, क्योंकि आप कमा कर जा रहे हो यहाँ से, तो जो सामान लेना है आप वहाँ India में ले लो तो आपको सस्ते में भी मिलेगा, अच्छा भी मिलेगा, ख़राब होने पर रिपेयर भी करवा सकते हैं। तो भैया ये बात है, अगर आप गल्फ़ कंट्री से India Hyderabad के AIRPORT को जा रहे हो तो ध्यान रखिएगा, टीवी भूल कर मत ले जाना। टीवी ले जाने वालों तुम्हारी अब खैर नहीं है। देख लिया ना कितना परसेंट का टैक्स देना पड़ रहा है, बिल्कुल बेकार है ये। मैं बोलता हूँ गल्फ कंट्री से टीवी ले जाना एकदम बकवास चीज़ मेरे को लग रहा है। भाई फूट गया तो क्या करोगे, वैसे भी ख़राब हो जाएगा। India में आपको हर वो कंपनी की टीवी मिलती है, और अगर आप इंस्टॉलमेंट पे लेना चाहते हो तो भी मिलती है, नेट कैश देकर लेना चाहते हो तो भी मिलती है, और टीवी ख़राब होने पे आपको रिपेयर भी करके देते हैं India में। अगर आप गल्फ से ले जा रहे हो, ख़राब हो जाएगी तो क्या उसको वापस लाओगे? नहीं ला सकते। बहुत सारे लोग इस्त्री ले जाते हैं, बहुत कुछ सामान ले जाते हैं यार। अब मैं बोलूँगा तो बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा, ठीक है। जो भी गल्फ कंट्री से HYDRABAD के AIRPORT में उतरना चाह रहे हैं, तेलंगाना स्टेट HYDRABAD AIRPORT में, तो भाई लोग केयरफुल रहिएगा और ध्यान रखिएगा अपना। Gold ले जाने वाले भी थोड़ा ध्यान रखिएगा, बड़ी बड़ी बातें करने से नहीं होता है भाई, AIRPORT में जाकर फंस जाओगे और कुछ नहीं है। जो रूल्स है, जो अपडेट आया है, मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर दिया हूँ। आप लोगों का काम है आगे शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं आप लोगों के साथ में इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिएगा अपना। मा सलाम, अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।